नकली नाखून लगाना इतना इजी नहीं होता जितना कि दिखता है। अगर सावधानी नहीं बरती गई तो मेरी तरह हो सकता है आपका हाथ खूनम खान। आज मैंने नेल एक्सटेंशन कराने के लिए भैया को घर पर बुलाया था क्योंकि हम लोग जा रहे हैं क्रिसमस और न्यू ईयर बाहर सेलिब्रेट करने के लिए। इसी अवसर पर मैंने सोचा अपने लाल कलर के नाखून कराऊंगी क्योंकि ठंड भी है और ठंड में रेड कलर के नेल्स बहुत अच्छे लगते हैं। तो बस वही कराने लगी थी। नेल्स शॉर्ट करा लिए थे क्योंकि जितने मैं लंबे कराती हूँ मुझे प्रॉब्लम होती है, तो मैं हमेशा अपने नेल्स शॉर्ट में ही रखती हूँ। यहाँ पर इतने शॉर्ट हो गए थे कि मुझे देखने पड़ रहे थे कि एक एक नेल परफेक्टली शेप्ड हुआ है या नहीं। तो यहाँ पर हो गया था सारा काम खत्म। तब भी भैया नेल को शेप करे जा रहे थे। उसके बाद भैया ने कुछ नेल पेंट निकाली थी जो अभी लगानी बाकी थी। उसके बीच बीच में मैं अपनी मॉर्निंग ड्रिंक भी पी रही थी। यहाँ पर कुछ नेल पेंट निकाल के भैया ने रख दी थी और फिर मुझे दिखा रहे थे। बीच में आ गया मेरी मम्मी का वीडियो कॉल, क्योंकि सुबह सुबह मैं मम्मी से कम से भी कम आधा घंटा बात करती हूँ क्योंकि फिर पूरे दिन टाइम नहीं मिलता। तो आधा घंटा सुबह उठने के बाद आधा घंटा सोने से पहले मैं हमेशा मम्मी से वीडियो कॉल पे बात करती हूँ। बात खत्म करके भैया ने मेरी नेल कटिंग कर दी। उसके बाद नेल कटिंग जैसे ही मुझे बहुत रिलीफ मिला और मेरा ब्राउनी मेरे पास आने के लिए तड़प रहा था। उसका मन था कि वो ऊपर आ जाए और फिर मैंने उसको अपने पास ही बिठा लिया। उसको कब नींद आई ये तो मुझे भी नहीं पता चला, लेकिन वो बहुत ही प्यार से सो गया था। फिर भैया ने मेरे हाथों पे कुछ रंग लगाए जिसमें से मुझे कोई रंग पसंद नहीं आया क्योंकि मुझे नेल्स चाहिए थे वाइन कलर के। समझ नहीं आ रहे थे कौन से अच्छे लगेंगे। फिर मैंने सोनी दीदी से पूछा तो उनका कहना था ब्राउन, लेकिन ब्राउन मुझे कलर तो बहुत पसंद है लेकिन हाथों में नहीं, इसलिए मैंने वो चेंज करवा लिया। सारे कलर निकालने के बाद दो सिलेक्ट करवाए थे, लेकिन जब भी मैं एक्सटेंशन करवाती हूँ ना, मुझे बाय गॉड बहुत डर लगता है कि कहीं मेरे नाखून में से खून ना निकले या पूरा नाखून ना निकल जाए, क्योंकि ये मेरे साथ हो रखा है कई बार, इसीलिए मुझे डर लगता है। देखो डर के आगे ही जीत है, तभी मैं बार बार अपने नेल्स कराती हूँ। नेल्स कराते कराते दो घंटे बीत चुके थे और मुझे नींद आ गई और मेरे साथ मेरे ब्राउनी को भी नींद आ गई। यहाँ पर मेरी नेल पेंट कब लगी मुझे पता ही नहीं चला, लेकिन सच बताऊं बहुत ही सुंदर लग रही थी। छोटे छोटे नाखूनों में ये सुंदर से कलर की नेल पेंट बहुत ही ज्यादा सुंदर लग रही थी। फिर नेल्स को मैं डाल रही थी मशीन के अंदर। इस मशीन में आपको बहुत सावधानी बरतनी पड़ती है, अदरवाइज आपके खून निकलने की संभावना बढ़ जाती है। वेल, मैंने यहाँ पर नेल्स अपने अंदर रखे दो कोटिंग के बाद और थर्ड में मेरे साथ कुछ ऐसा हुआ, मेरे नेल के जो साइड एरियाज होते हैं वो फट चुका था और उसमें से खून ही खून बहने लगा था। सच बता रही हूँ, ये मेरे साथ पहला कुछ एक्सपीरियंस था जो कि बहुत ही डेंजरस था। खून बहुत निकल रहा था और वहां पर जल बहुत रहा था। lakhan का मानना था कि इसको आइसिंग में रख लिया जाए, लेकिन थोड़ी देर में ही उसका दर्द ठीक हो गया क्योंकि इन दोनों ने मुझे बहुत प्यार दे दिया था। I hope जब भी आप नेल्स कराओ सावधानी बरत के कराओ, वरना मेरी तरह हो जाएगा आपकी हालत, वरना मेरी तरह हो जाएगी आपकी हालत खराब। I hope आपको वीडियो अच्छी लगी है, कमेंट्स करते हुए जाना और अगर आप मेरी वीडियो को पहली बार देख रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Bye bye, love you all.